हेलो फ्रेंड्स, Shaurya academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। हमारी जीके जीएस की क्लासेस कंटिन्यू चल रही हैं। पिछले लेक्चर में हम लोग पॉलिटी के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा था। आज की क्लास में हम राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय खेलों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे, जो आपकी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। आगामी आने वाले railway के एग्जाम है, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट होगा। अग्निवीर के एग्जाम चल रहे हैं, उसके लिए इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा SSC, बैंकिंग, पुलिस, पीबी के किसी भी एग्जाम पे के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं और देखते हैं आज के प्रश्नों को। आज का जो पहला प्रश्न है, पहले एशियाई खेलों का आयोजन कब किया गया था? पहले एशियाई खेलों का आयोजन कब किया गया था? 4 मार्च 1950, 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन, 4 मार्च उन्नीस सौ बावन और 4 मार्च उन्नीस सौ तिरपन। तो कब किया गया था? ये 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को पहले एशियाई खेलों का आयोजन किया गया था। इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि इसका आयोजन स्थल जो रहा है वो भारत रहा है। इसकी महत्वपूर्ण डिटेल देख लेते हैं। शुभारंभ इसका 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन, स्थल इसका दिल्ली, उद्घाटन इसका किसने किया था? तो भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। खिलाड़ियों की संख्या कितनी रही है? तो 11 देशों के चार सौ नवासी खिलाड़ी इसमें भाग लिए थे। आदर्श वाक्य क्या रहा है? सदा आगे, एवर ऑनवर्ड। 2018 का ये करंट अफेयर से जुड़ा हुआ है। 2018 का कब हुआ, कहां पे हुआ था एशियाई गेम्स? ये जकार्ता इंडोनेशिया में। 2022 का झांगझोउ चीन में, हालांकि 2022 में कोरोना के कारण नहीं हो पाया था, 2023 में संपन्न हुआ था। और 2026 में ये नागोया जापान में, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। 2026 में कहां पे आयोजित होना है? तो नागोया जापान में आयोजित होना है। और ये प्रतिवर्ष, प्रति 4 वर्षों में ये एशियाई खेलों का आयोजन होता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाली सबसे अधिक आयु की भारतीय महिला कौन सी है? माउंट एवरेस्ट की चोटी पर सबसे अधिक उम्र की भारतीय महिला कौन सी है? यहां पे देखें, बचेंद्री पाल, प्रेमलता अग्रवाल, प्रभा कुमारी, टीना मीना। तो कौन है इनमें से? प्रेमलता अग्रवाल। प्रेमलता अग्रवाल 11 मई, मई 2011 में ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़कर ये उपलब्धि हासिल की थी और ये भारत की सबसे उम्रदराज महिला है जिन्होंने ये उपलब्धि हासिल की है। डिटेल देख लेते हैं। 45 वर्षीय प्रेमलता मई 2011 में माउंट एवरेस्ट का आरोहण कर यह उपलब्धि हासिल की थी। बछेंद्री पाल ये एवरेस्ट फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला था, तो इस नाम को भी याद रखिए, बछेंद्री पाल ये भारत की ओर से एवरेस्ट पर फतेह करने वाली पहली भारतीय महिला रही हैं। इसके अलावा ये करंट अफेयर से जुड़ा हुआ है। मुरादाबाद के राघव जुनेजा माउंट एवरेस्ट की, को फतेह करने वाले सबसे कम उम्र के भारतीय बन गए हैं, तो इस फैक्ट को भी याद रखिए।
नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, डूरंड कप और रोवर्स कप का संबंध किस खेल से है? डूरंड कप और रोवर्स कप का संबंध किस खेल से है? यहाँ पे ऑप्शन में देखें, क्रिकेट, बास्केटबॉल, गोल्फ, फुटबॉल। तो किस खेल से संबंधित है? ये फुटबॉल से संबंधित है। डूरंड कप और रोवर्स कप का संबंध किस खेल से है? तो फुटबॉल से संबंधित है। इसके अलावा महत्वपूर्ण खेल और उनकी कप और ट्रॉफियां हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। फुटबॉल से कौन कौन से कप और ट्रॉफी हैं? Durand cup, Rovers cup, Santosh trophy, Kalinga cup, DCM trophy, BC Roy trophy, ये फुटबॉल से संबंधित है। क्रिकेट की बात कर ले तो Ranji trophy, Irani, Duleep, CK Naidu, Vijay Hazare, Asia cup, Deodhar trophy, ICC world cup, Gavaskar और बॉर्डर ट्रॉफी, ये क्रिकेट से संबंधित है। हॉकी की बात कर लें तो Beighton cup, Rangaswamy cup, Major Dhyanchand trophy, Nehru cup, Sultan Azlan Shah cup, Scindia cup, ये किससे संबंधित है? तो ये हॉकी से संबंधित है। इसके अलावा बास्केटबॉल से F I B A basket basketball विश्व cup, Euro basket, N B A, Nehru cup, federation cup, ये इंपॉर्टेंट है, ये बास्केटबॉल से संबंधित है। गोल्फ से कौन कौन से हैं? तो Walker cup, circuit cup, Ryder cup, Prince of Wales, ये किससे संबंधित है? गोल्फ से संबंधित है। Badminton Amrit Diwan cup, Narang cup, Chadha cup, Thomas cup badminton से संबंधित है। और टेनिस से कौन कौन से कप और ट्रॉफियां हैं? तो Davis cup, Australian cup, French Open, Wimbledon cup और यूएस ओपन, ये महत्वपूर्ण कप और ट्रॉफियां हैं, इनको देख लीजिएगा, इनमें से कोई भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट देख लेते हैं, एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय कौन बनी थी? पहली भारतीय महिला कौन थी एशियाई खेलों में जो स्वर्ण पदक जीता है? यहाँ पे ऑप्शन में देखें, कमलजीत संधू, कर्णम मल्लेश्वरी, सानिया मिर्जा, हिमा दास। तो कौन सी है? ये कमलजीत संधू है। क्या नाम है इनका? कमलजीत संधू है, जो एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। इनकी डिटेल देख लेते हैं। कमलजीत संधू एशियाई खेलों में व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी और यह उपलब्धि इन्होंने थाईलैंड के बैंकॉक में एशियाई खेल 1970 के दौरान 400 मीटर दौड़ में अपने नाम किया था। तो इस फैक्ट को भी याद रखिए, 400 मीटर दौड़ में इन्होंने व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीता था और ये पहली भारतीय महिला थी। क्या नाम है? कमलजीत संधू। नेक्स्ट देख लेते हैं, हाल ही में चीन के झांगझू में एशियाई पैरा गेम्स 2023 में भारत के कुल कितने पदक जीते? हाल ही में जो चीन में झांगझोऊ में एशियाई गेम्स 2023 आयोजित हुए थे, उसमें भारत ने कुल कितने पदक जीते थे? 111, 123, 134, 145। तो कुल पदकों की संख्या भारत की तरफ से 111 रही, उनतालीस स्वर्ण के साथ 111 पदक जीते थे। तो इस फैक्ट को भी याद रखिए, करंट अफेयर से जुड़ा हुआ है।
एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा पुरस्कार इनमें से कौन सा है? यहाँ पे पूछा गया है एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? यहाँ पे देखिए भारत रत्न, ये भारत का सब सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, ग्रेमी पुरस्कार, रमन मैग्सेसे अवार्ड और मान बुकर प्राइज। तो एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा पुरस्कार कौन सा है? रमन मैग्सेसे पुरस्कार। रमन मैग्सेसे अवार्ड जो है एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा पुरस्कार है और एशिया महाद्वीप का एशिया का नोबेल पुरस्कार भी इसे बोला जाता है, तो इस फैक्ट को भी याद रखिए। इसके अलावा इसके कुछ अन्य डिटेल देख लेते हैं। रमन मैग्सेसे अवार्ड की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ अट्ठावन में फिलीपींस सरकार द्वारा इसको प्रदान किया जाता है और वहाँ के राष्ट्रपति रमन मैग्सेसे की स्मृति में ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है, तो ये भी याद रखिए। क्षेत्र इसके शासकीय सेवा, समुदाय नेतृत्व, जन सेवा, पत्रकारिता, साहित्य और संचार के क्षेत्र में दिया जाता है। और जो पहला ये पुरस्कार किसी भी भारतीय को दिया गया है वो किसको दिया गया है? विनोबा भावे को। विनोबा विनोबा भावे वो पहले भारतीय हैं जिन्हें रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? विनोबा भावे पहले भारतीय हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, किस क्षेत्र के उत्कृष्ट कार्य को पुलित्जर पुरस्कार के लिए मान्यता दी जाती है? मतलब पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए प्रदान किया जाता है? यहाँ पे ऑप्शन में देखें, विज्ञान और प्रौद्योगिकी, साहित्य और पत्रकारिता, अंतरराष्ट्रीय सूझबूझ और पर्यावरण अध्ययन। तो ये जो पुलित्जर पुरस्कार दिया जाता है ये अंतरराष्ट्रीय क्षेत्र में साहित्य और पत्रकारिता के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिए। किस क्षेत्र में दिया जाता है? साहित्य और पत्रकारिता के क्षेत्र में। इसके अलावा कुछ अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार हैं, उनका संबंध किससे है? ऑस्कर पुरस्कार की बात करें तो ये विश्व फ़िल्म सिनेमा है, फ़िल्म जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार है ऑस्कर अवार्ड। ग्रेमी पुरस्कार की बात करें तो ये संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। मान बुकर प्राइज साहित्य के क्षेत्र में, गांधी शांति पुरस्कार विश्व शांति के लिए प्रदान किया जाता है। नोबल पुरस्कार की बात करें तो शांति, साहित्य, चिकित्सा, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबल पुरस्कार दिया जाता है। रमन मैग्सेसे पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो शासकीय सेवा, जनसेवा, पत्रकारिता, रचनात्मक संचार कला और अंतरराष्ट्रीय स्तर पर उल्लेखनीय योगदान के लिए रमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया जाता है। इस तरह से इन सारे फैक्टों को याद रखिए, नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं, ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? ग्रैमी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? यहाँ पे ऑप्शन में देखें, संगीत के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, लिटरेचर, पत्रकारिता के क्षेत्र में, जर्नलिज्म, सामाजिक कार्य, सोशल वर्क के क्षेत्र में। तो किस क्षेत्र में दिया जाता है? यह संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है। इसके कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखते हैं। ग्रैमी पुरस्कार संगीत के क्षेत्र में अभूतपूर्व उपलब्धियों के लिए प्रदान किया जाता है। प्रदानकर्ता कौन है? तो National Academy of Records Arts and Sciences America द्वारा दिया जाता है। National Academy of Recording Arts and Sciences America द्वारा प्रदान किया जाता है। और 2024 के ग्रैमी अवार्ड में भारत का जो प्रदर्शन रहा है वो क्या रहा है? तबला वादक जाकिर हुसैन, गायक शंकर महादेवन के फ्यूजन म्यूजिक ग्रुप शक्ति ने दिस मूवमेंट के लिए, ये नाम भी याद रखिए, दिस मूवमेंट के लिए सर्वश्रेष्ठ ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का छाछठवां ग्रैमी अवार्ड 2024 जीता है। तो इस फैक्ट को भी याद रखिए। नेक्स्ट देख लेते हैं, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? नेशनल स्पोर्ट डे कब मनाया जाता है? 23 दिसंबर, 29 अगस्त, 16 दिसंबर, 28 फरवरी। तो किसको मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? ये 29 अगस्त को। 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है और ये किसके? हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। तो ये भी याद रखिए, राष्ट्रीय खेल दिवस किसके उपलक्ष्य में? मेजर ध्यानचंद के उपलक्ष्य में, जन्मदिन के उपलक्ष्य में। और कब मनाया जाता है? 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस। भारत में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? भारत में प्रथम नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? यहां पे ऑप्शन में देखें, Mother Teresa, Rabindranath Tagore, C V Raman, Kailash Satyarthi. तो किसे प्रदान किया गया था? ये रविंद्रनाथ टैगोर को। किसे प्रदान किया गया था? रविंद्रनाथ टैगोर को प्रदान किया गया था। ये 1913 में। कब प्रदान किया गया था? 1913 में, 1913 में इन्हें साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और भारत का पहला नोबेल पुरस्कार प्राप्त करता थे। इसके अलावा जो अभी तक भारत के नोबेल पुरस्कार प्राप्त करते रहे उनको देख लेते हैं। रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में साहित्य के क्षेत्र में प्रदान किया गया है। सीवी रमन को भौतिकी के क्षेत्र में 1930 में, हरगोविंद खुराना को चिकित्सा के क्षेत्र में 1968 में दिया जाता है। मदर टेरेसा को शांति के क्षेत्र में उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था। एस चंद्रशेखर भौतिकी के क्षेत्र में 1983 में, अमर्त्य सेन को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उन्नीस में दिया गया था। वी रामाकृष्णन को किस क्षेत्र में दिया गया था? तो रसायन के क्षेत्र में 2009 में प्रदान किया गया था। कैलाश सत्यार्थी को शांति के क्षेत्र में दिया गया था और 2014 में, और अभिजीत बनर्जी जो अभी हाल में ही अभिजीत बनर्जी को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में 2019 में प्रदान किया गया है। इस तरह से ये भारत के अभी तक के नोबेल पुरस्कार प्राप्त करता है, तो इनको नोट कर लीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा कप ट्रॉफी हॉकी से संबंध नहीं रखता? कप और ट्रॉफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। कौन सा संबंध हॉकी, कौन से कप का संबंध हॉकी से नहीं है? यहां पे पूछा गया है हॉकी से संबंधित कौन सा कप नहीं है। रंगास्वामी कप ये हॉकी से संबंधित है। सुल्तान अजलान शाह कप ये भी हॉकी से संबंधित है। बेटन कप ये भी हॉकी से संबंधित है। Amrit Diwan cup, D answer Amrit Diwan cup ये हॉकी से संबंधित नहीं है। ये किससे संबंधित है? तो ये बास्केटबॉल से संबंधित है, तो इसको याद रखिए। यहाँ पे महत्वपूर्ण कुछ दिए हैं, गए हैं खेल और कप और ट्रॉफी, तो उनको देख लीजिए, ये पहले भी देख चुके हैं, इनको नोट कर लीजिए। फेडरेशन कप का संबंध किस खेल से है? यहां पे पूछा गया है फेडरेशन कप का संबंध किससे है? क्रिकेट से, गोल्फ से, ब्रिज से, बास्केटबॉल से। तो किससे है? ये बास्केटबॉल से संबंधित है। फेडरे, फेडरेशन कप का संबंध किससे है? तो बास्केटबॉल से संबंधित है। इसके अलावा महत्वपूर्ण कप और ट्रॉफियां हैं, तो उनको नोट कर लीजिए।
गांधी शांति पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? गांधी शांति पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ नब्बे। तो गांधी शांति पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में। इसके अलावा इसकी महत्वपूर्ण डिटेल देख लेते हैं। गांधी शांति पुरस्कार भारत सरकार द्वारा स्थापित एक वार्षिक पुरस्कार है। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पंचानवे में महात्मा गांधी की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य पर इस पुरस्कार की स्थापना हुई थी। वर्ष 2021 का गांधी शांति पुरस्कार गीता प्रेस गोरखपुर को प्रदान किया गया है। यह पुरस्कार भारत के राष्ट्रपति द्वारा भारत राष्ट्रपति भवन में एक समारोह में प्रदान किया जाता है। तो इस तथ्य को भी याद रखिए, कहां पे इसको प्रदान किया जाता है? राष्ट्रपति भवन में। विजय हजारे ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? यहां पे पूछा गया है विजय हजारे ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? बेसबॉल, क्रिकेट, हॉकी, पोलो। तो किससे संबंधित है विजय हजारे ट्रॉफी? तो ये क्रिकेट से संबंधित है। विजय हजारे ट्रॉफी किससे संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है। ये महत्वपूर्ण कप और ट्रॉफी है, तो इनको देख लीजिए। एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? ये रिपीट हो गया है क्वेश्चन। एशियाई खेलों में पहली स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो ये कौन है? कमलजीत संधू है। कमलजीत संधू हैं जो 1970 में 400 मीटर दौड़ में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। डिटेल देख लेते हैं इनकी। कमलजीत संधू एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला है। यह उपलब्धि इन्होंने 400 मीटर दौड़ में प्राप्त की थी और ये संतावन दशमलव तीन सेकंड में पूरी की थी। इनको 1971 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया जा चुका है, तो इस फैक्ट को भी याद रखिए। ये करंट अफेयर से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। एशियाई खेलों में भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन बनी है? एशियाई खेल जो 2023 में संपन्न हुए हैं उसमें भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है और वो कौन है? यहाँ पे ऑप्शन में देखें, गीतिका रानी, अन्नू रानी, पारुल चौधरी और अनुम चोपड़ा। तो कौन है? ये अन्नू रानी है। ये अन्नू रानी है जो एशियाई खेलों में जेवलिन थ्रो में जीतने वाली, स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला वाली है। इंपॉर्टेंट है, ये पहली भारतीय महिला है जिन्हें जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता है। तो इस तरह से याद रखिए। पुरुष वर्ग में देखें तो कौन है? नीरज चोपड़ा। ये नाम को भी याद रखिए, पुरुष वर्ग में जेवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा है। चीन के झांगझोउ में चल रहे 2023 में एथलीट अन्नू रानी ने जेवलिन थ्रो में स्वर्ण पदक जीता है। इसके अलावा जो पारुल चौधरी हैं इन्होंने 5000 मीटर में भी स्वर्ण पदक जीता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। यदि अन्नू रानी को उपलब्धियों की बात करें तो 2023 में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है एशियाई खेलों में। 2022 में राष्ट्रमंडल पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी है। 2022 में राष्ट्रमंडल में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी और 2020 में पहली बार किसी महिला द्वारा जेवलिन थ्रो में क्वालिफाई किया गया था। तो ये तीनों ही तीनों इंपॉर्टेंट है, इनको देख लीजिए। क्या नाम है? अन्नू रानी।
कीनन क्रिकेट स्टेडियम किस शहर में स्थित है? ये कीनन क्रिकेट स्टेडियम है, ये किस शहर में स्थित है? कानपुर में, कोलकाता में, अहमदाबाद में, जमशेदपुर में। तो ये कहाँ पे स्थित है? ये जमशेदपुर में। कहाँ पे स्थित है? जमशेदपुर, झारखंड में। इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण स्टेडियम है, उनको भी देख लेते हैं। नरेंद्र मोदी स्टेडियम कहाँ पे है? क्रिकेट से संबंधित है, अहमदाबाद। ईडन गार्डन किससे संबंधित है? तो ये भी क्रिकेट से संबंधित है, कोलकाता। ग्रीन पार्क क्रिकेट से संबंधित है, कानपुर। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम, ये भी क्रिकेट से संबंधित है, हैदराबाद। वानखेड़े स्टेडियम क्रिकेट से संबंधित है, मुंबई। भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी का इकाना क्रिकेट स्टेडियम, ये लखनऊ में है। एम ए चिदम्बरम स्टेडियम, ये भी क्रिकेट से संबंधित है, कहाँ से है? चेन्नई से। नेशनल स्टेडियम हॉकी, ये दिल्ली मुंबई से है। अंबेडकर स्टेडियम, ये फुटबॉल से संबंधित है और कहाँ पे है? दिल्ली में है। और बाराबती स्टेडियम, ये फुटबॉल से संबंधित है, ये कहाँ पे है? कटक में है। ये महत्वपूर्ण स्टेडियम है, इनको नोट कर लीजिए, इनमें से कोई भी पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए पांच, छह, नौ, ग्यारह, कितनी होती है? पांच होती है। बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? पांच होती है। राइट आंसर ए हो जाएगा। महत्वपूर्ण खेल हैं और उनमें खिलाड़ियों की संख्या है जो बार बार प्रश्न पूछा जाता है। क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। बेसबॉल और खो खो में कितने होते हैं? नौ खिलाड़ी होते हैं। वॉलीबॉल और आइस हॉकी में कितने होते हैं? ये छह खिलाड़ी होते हैं। वॉलीबॉल का इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिएगा। बास्केटबॉल जो प्रश्न पूछा गया है इसमें कितने होते हैं? पांच प्लेयर होते हैं। रग्बी फुटबॉल में कितने होते हैं? तो पंद्रह होते हैं। वाटर पोलो कबड्डी में सात, पोलो में कितने होते हैं? चार प्लेयर होते हैं। बेसबॉल में नौ प्लेयर और रग्बी फुटबॉल में कितने होते हैं? पंद्रह प्लेयर। तो इस तरह से खिलाड़ियों की संख्या खेलों से संबंधित है, इनको नोट कर लीजिए। भारत में राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किस वर्ष किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन भारत में पहली बार हुआ था और ये कब हुआ था? 2006, 2010, 2014, 2018। तो कब हुआ था? ये 2010 में। कब हुआ था? राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन 2010 में आयोजित हुआ था। ढींग एक्सप्रेस के नाम से किसे जाना जाता है? यहां पे पूछा गया है ढींग एक्सप्रेस के नाम से किसे जाना जाता है। ऑप्शन में देखें कर्णम मल्लेश्वरी, पीटी उषा, पीवी सिंधु, हिमा दास। तो किससे संबंधित है? हिमा दास। हिमा दास को ढींग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं उपनाम से। यहां पे महत्वपूर्ण खिलाड़ियों के जो अभी तक उपनाम रहे हैं उनको देख लेते हैं। भारत के सुनील गावस्कर को किस नाम से जाना जाता है? लिटिल मास्टर के नाम से। मिल्खा सिंह को फ्लाई सिख के नाम से जाना जाता है। रोहित शर्मा को किस नाम से जाना जाता है? हिटमैन के नाम से जाना जाता है।
मैरी कॉम को सुपर मॉम के नाम से जाना जाता है, राहुल द्रविड़ को द वाल के नाम से जाना जाता है, Karnam Malleswari the iron lady, Harbhajan Singh को टर्मिनेटर के नाम से जाना जाता है, महेश और भूपति को इंडियन एक्सप्रेस, विश्वनाथन आनंद को लाइटिंग किंग, सचिन तेंदुलकर को मास्टर ब्लास्टर, पीटी उषा को द पायोली एक्सप्रेस और हिमा दास को ढींग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है। तो इंपॉर्टेंट है, इनको बहुत ध्यान से देख लीजिए, इंपॉर्टेंट है, इसमें से कोई भी प्रश्न पूछा जा सकता है। अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ स्थित है? अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? जिनेवा में, पेरिस में, लुसाने में, ग्रीक में। तो कहाँ पे स्थित है? ये लुसाने में, लुसाने स्विट्जरलैंड में अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय स्थित है। और जो प्राचीन ओलंपिक खेल का आयोजन हुआ था सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था, कहाँ पे? यूनान में। और जो वर्तमान ओलंपिक खेलों का आयोजन हुआ है तो ये अठारह सौ छियानवे से शुरुआत हुई थी। तो ये दोनों फैक्ट भी याद रखिए, चार साल बाद इसका आयोजन होता है प्रति चार वर्ष में, तो इसको भी याद रखिए। इसके अलावा कुछ अंतर्राष्ट्रीय प्रमुख संगठन हैं जिनके मुख्यालय और स्थापना वर्ष पूछा जाता है। एशियाई विकास बैंक एडब्ल्यूडी का मुख्यालय कहाँ है? तो मनीला, फिलीपींस में। दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का सहयोग संगठन या एशियान उन्नीस सौ सड़सठ में जकार्ता, इंडोनेशिया में। राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन कहाँ हुआ है? 1931 में लंदन, ब्रिटेन में। यूरोपियन यूनियन का उन्नीस सौ इक्यानवे ब्रुसेल्स, बेल्जियम में। जी एट का 1975 न्यूयॉर्क में। ओपेक का कहाँ पे हुआ है? तो 1960 में वियना में। रेड क्रॉस का अठारह में जिनेवा में। और इंटरपोल का कहाँ पे हुआ है? तो 1923 में कहाँ पे? लियोन, फ्रांस में। तो इस तरह से इन सारे सारे इंपॉर्टेंट हैं, इनको देख लीजिए। रानी रामपाल का संबंध किस खेल से है? रानी रामपाल का संबंध किस खेल से है? यहाँ पे ऑप्शन में देखें, क्रिकेट, हॉकी, कुश्ती, जेवलिन थ्रो। तो किस खेल से संबंधित है? ये हॉकी से संबंधित है। रानी रामपाल का संबंध किससे है? हॉकी से। और इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि टोक्यो ओलंपिक 2020 में जो आयोजित हुआ था उसमें महिला हॉकी टीम का नेतृत्व किया था और भारत इसमें चौथे स्थान पर रहा था। तो ये भी एक अपने आप में उपलब्धि है, तो इसको याद रखिए। रानी रामपाल का संबंध किससे? हॉकी से। नोबल पुरस्कारों की शुरुआत कब से हुई थी? यहाँ पे पूछा गया है नोबल पुरस्कारों की शुरुआत कब से हुई थी? 1880, 1900, 1901, 1902। तो ये कब से शुरुआत हुई थी? नोबल पुरस्कारों की शुरुआत हुई थी 1901 से। कब से हुई थी? 1901 से। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। इनमें से कौन सा एशियाई नोबेल पुरस्कार के नाम से जाना जाता है? इनमें से कौन सा खेल है जिसे एशियाई नोबेल पुरस्कार के नाम से जाना जाता है? अंतरराष्ट्रीय अंबेडकर अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार, रमन मैग्सेसे पुरस्कार, गांधी शांति पुरस्कार, मैग्सेसे पुरस्कार। ये कौन सा पुरस्कार है? रमन मैग्सेसे पुरस्कार।
रमन मैग्सेसे पुरस्कार को एशियाई नोबेल पुरस्कार के नाम से भी जाना जाता है। तो इंपॉर्टेंट है, रमन मैग्सेसे की स्मृति में उन्नीस में फिलीपींस सरकार द्वारा दिया जाता है। तो इस फैक्ट को भी याद रखिए। रिंग किस खेल के परिसर का नाम है? इंपॉर्टेंट है, इस तरह के प्रश्न भी पूछे जाते हैं। रिंग किस खेल परिसर का नाम है? यहाँ पे ऑप्शन में देखिए, घुड़सवारी, मुक्केबाजी, आइस हॉकी, रेसलिंग। तो किस खेल से संबंधित है रिंग? तो ये मुक्केबाजी से संबंधित है। मुक्केबाजी के खेल परिसर को किस नाम से जाना जाता है? रिंग के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा कुछ महत्वपूर्ण खेल परिसर हैं, क्रिकेट और रग्बी, इसके खेल परिसर को क्या कहा जाता है? पिच कहा जाता है। फुटबॉल, हॉकी, पोलो फ़ील्ड कहा जाता है। स्केटिंग और मुक्केबाजी के खेल परिसर को क्या कहा जाता है? रिंग कहा जाता है। निशानेबाजी और तीरंदाजी, range, badminton, tennis, kho kho, kabaddi, handball, volleyball, netball को कोर्ट कहा जाता है। तैराकी के खेल परिसर को पूल कहा जाता है। टेबल टेनिस के खेल परिसर को बोर्ड कहा जाता है। साइकिलिंग के खेल परिसर को वेलोड्रम कहा जाता है। गोल्फ के खेल परिसर को कोर्स कहा जाता है। जूडो, कराटो और टाइकांडो को खोल खेल परिसर को क्या कहा जाता है? मैट कहा जाता है। तो इस तरह से इंपॉर्टेंट है, इनको याद रखिए, नोट कर लीजिए। आज का ये अंतिम प्रश्न है, अर्जुन पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई थी? अर्जुन पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस में, 1961 में, उन्नीस में, उन्नीस में। तो अर्जुन पुरस्कारों की शुरुआत कब हुई थी? 1961 में हुई थी। कब हुई थी? 1961 में। राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। इस तरह से आज के हमारे राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय खेल से संबंधित क्लास यहीं पे समाप्त होती है। खंड वाइज हम हर चैप्टर के प्रश्नों, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के साथ मिलेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न होंगे और हर प्रश्न के साथ अतिरिक्त फैक्टों को भी बताया जाएगा जो आपकी परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। तो उनको नोट कर लीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए। यदि कोई क्यूरी होता है, कोई प्रश्न से संबंधित कोई जानकारी लेना है तो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।